अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज हम लेकर आए हैं चिकन चीज़ बॉल की रेसिपी, जो आप घर में बहुत ही ईज़िली और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तरीके से बना सकती हैं इसको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितने टेस्टी लग रहे हैं, तो खाने में किस कदर टेस्टी होंगे। तो यहाँ पर हमने ले लिया है ये 400 ग्राम बोनलेस चिकन और इसको छोटे-छोटे पीस बना लिए हैं और इसको इस तरह से बहुत महीन पीस लेंगे। मिक्सी के जार में डालकर इसको पीस लें। तो इसमें हम डालेंगे लहसुन का powder one tablespoon, one tablespoon ही हमने डाला है प्याज का पाउडर, वन टेबल स्पून हमने डाला है ऑर्गेनो, पिज़्ज़ा ऑर्गेनो जो आता है, वन टेबल स्पून ही चिली फ्लेक्स डाला है और यहाँ पर वन टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल दें और वन टेबल स्पून ही हमने इसमें नमक डाला है और थोड़ा सा इसमें डाल दें देसी घी या फिर बटर, जिससे कि नरम बने और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास प्याज और लहसुन का पाउडर नहीं है तो आप उसको बिल्कुल हल्के हल्के से बहुत वैसे ग्राइंड कर लें, बहुत महीन पीस लें और उसका सारा पानी निकालने के बाद इसमें डाल दें, तो भी वो बहुत अच्छा काम करेंगे। तो यहाँ पर ये पिस गया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने और इस तरह से जितनी भी बड़ी आपको बॉल बनानी है उसके हिसाब से ये ले लीजिए। तो यहाँ पर हमने इतना बड़ा लिया है इसको और हथेली पे इस तरह से फैला लेंगे। फिर इसके बीच में रख देंगे चीज़। तो यहाँ पर हमने मोज़रेला चीज़ ली है, आप कोई सी भी चीज़ ले सकते हैं जो आपके पास हो वो ले लें। और इस तरह से इसको चारों तरफ से अच्छे से मिला दें और एक बॉल तैयार कर लें। जैसे कि कोफ्ते बनाते हैं इस तरह से इनको बना लेना है। तो इस तरह सारे चीज़ बॉल बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो अब इनकी हम कोटिंग करने के लिए यहाँ पर हमने लिए हैं ब्रेड क्रम्स। तो उसमें डाल देंगे chilli flakes half tablespoon, one tablespoon हमने डाल दिया है इसमें पिज़्ज़ा ऑर्गेनो और थोड़ा सा डाल दिया है इसमें नमक। हाफ टेबल स्पून से भी कम डाली है लाल मिर्च पाउडर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगी। इससे क्या होगा कि ये ऊपर से भी बहुत चटपटे बनेंगे और अंदर से भी। तो यहाँ पर हमने मैदा लिया है, तो एक कटोरी हमने यहाँ पर मैदा ले लिया है। इस तरह से ये बॉल ले लेनी है और इसमें अच्छे से इसको कोट कर देना है।
तरह से सब बॉल को कोट कर देना है। यहाँ पर हमने लिया है एक अंडा। इस तरह से इसको फेंट लें और फिर ये कोट की हुई बॉल इसमें डाल दें। इससे ये जो हमने मैदे की कोटिंग की है, इससे जो इसमें क्रैक आएंगे वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे और ये चारों तरफ से बहुत अच्छे से पकेगा और चीज़ भी जब हम इसको पकाएंगे तो चीज़ भी बाहर नहीं निकलेगी। और फिर इसके बाद ब्रेड क्रम्स में इसको कोट कर दें और यहाँ पर ये तैयार हैं। तो इस तरह से हमने सब बॉल बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप चाहें तो इस टाइम इसको कंटेनर में डालकर स्टोर भी कर सकते हैं। पाँच से छः दिन आप आराम से इसको रख सकते हैं फ्रीज़ में। आप ज़्यादा लॉन्ग टाइम भी रखना चाहें तो पंद्रह दिन भी ये इजीली नीचे फ्रीज़ में नीचे रखें, ऊपर नहीं, फ्रीज़र में नहीं रखें, क्योंकि अगर इसमें बर्फ़ जम जाएगा तो ये टूट भी सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये दो दिन बाद इसको निकाले हैं। ये देखिएगा बिल्कुल ताज़ी एकदम बहुत अच्छी लग रही हैं। और तो यहाँ पर हमने तेल गरम कर लिया है और इसको इसमें डाल देंगे फ्राई के लिए। तो यहाँ पर मीडियम लो फ्लेम पर इसको तलना है, जिससे कि अंदर से चीज़ इसकी पिघल जाए। और जब ये अच्छा सा इस पर कलर आने लगे तो मीडियम हाई फ्लेम पर इसको पका लें और जब इस पर अच्छा कलर आ जाए तो इसको बाहर निकाल लें। तो फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मैं यहाँ पर आपको इसको तोड़कर दिखाती हूँ। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चीज़ी बॉल बनकर, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बॉल बनकर तैयार होती हैं। और आप इसको चटपटी चटनी के साथ खाइएगा या सॉस के साथ खाइएगा, जिस चीज़ के साथ भी आप खाएंगे ये आपको बहुत पसंद आएंगी। तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप खुद देख सकते हैं इसमें से चीज़ किस तरह से बाहर निकल रही है। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। रमज़ान में आप इसको ज़रूर बनाकर खाइएगा। अल्लाह हाफिज़।